जान्गीर चापा पुलिस को मिली फिर एक बार बड़ी सफलता जानगर सैनिक की हत्या करने वाले आरोपी चड़े जान्गीर चापा पुलिस टीम के हत्ते दरसल पूरा मामला नवागर थारा शेत्र का है जहां कुछ दिन पहले नगर सैनिक रज्जु प्रशाद को अवरीद और अमोरा के बीच सड़त पर धारदार हत्यार से मौत के घाट उतार दिया था जिसमें आरोपी 48 घंटे के अंदर जान्गीर चापा पुलिस टीम के हत्ते चड़ा पुरे मामले का खुलावसा जान्गीर चापा एसपी पारूल मातुर ने पताया कि पूरा मामला पैसों के लेंदेन का है जहनगर शैनिक रज्जू प्रशाद ने आरोपी शंतोस मधूकर को कुछ वर्ष पहले ब्याज पर एक लाख रुपे दिया था जिसका ब्याज आरोपी द्वारा सही समय पर नहीं दिया गया जिसको लेकर मृतक रजु प्रसाथ और आरोपी शंतोस मधुकर के बीच कहा सुनी हो गई जिस बात के निप्टारा को लेकर आरोपी संतोस मधुकर ने अपने बेटे और उसके चार साथियों के साथ मिलकर इस पूरे घटना को अंजाम दिया है जिसमें से चार आरोपी बालिग और दो आरोपी नाबालिग बताए जा रहे हैं 24 तारी की रात में जो कॉंगाट सैनिक रजू प्रसाथ तिवारी उम्रे लगभग 54 यर्स जोकी नवगण थाने में पदस था उसकी हत्या की समन्द में मामला पंजिवद हुआ था और उसी समय से लेकर लगभग 48 आर्स के विदिन पुलिस ने स्पूरी गुत्थी को सुझ कि जो मितक है उसके द्वारा ब्याज पर पैसा दिया जाता था और जो मुख्य आरूपी है वो भी एक होंगाट का सैनिक है जो की नवागण थाने में ही पदस था और उसके ओपर करीब 10 लाग के आसपास की लेंदारी इसके बही खाते का जो हिसाब जप्री के आगया है उ उसकी गुथी सुलजी है क्योंकि जो घटनस्थल था वहां पे हमें दो मुबाइल अक्टिव मिले थे उस टाइम में और वो जो मुबाइल थे उसमें जो दो संदेही थे उसको उसी रात से उठाके और पूश्टाच की जा रही थी और उसके बाद जब यह भी खाता मिला जो मुख्य आरोपी है उसी के बेटे का मुबाइल नंबर वहां पे आक्टिव पाया गया तब इस आरोपी को भी बठाके और कड़ाई से पूश्टाच की गई तो उन्होंने पूरी बात को स्पीका रहा कि इसके हिसाब से करीब डेर दो लाग ही पैसा देना बाकी था अपने घर अमुरा के लिए निकल रहा था तो आरोपी जो मुख्य है उसने अपने बेटे को फोन करके बताया कि यहां से निकल गया है और घटनास्थल पर पांच विक्ति उसका इंजार कर रहे थे और वहीं पे इसकी मोटर साइकल और मुबाइल भी घटनास्थल पर प्र कि जो जितने भी सबूत हैं उसको हम लोग जबते हैं अरोपी टोटल छे हैं और सभी को गिरिफतार करके आज ही रिमांड कर भेजा जा रहा है